हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? Guys, mirror of common error हम लोग स्टार्टिंग से और एंडिंग से दोनों तरफ से ही कराते चल रहे हैं। आज सुबह हमने इसका एंडिंग से सेट अपलोड किया था, अब आपकी बारी है स्टार्टिंग से सेट नंबर 19 की BSRB Jaipur clerical exam 1990 का सेट है, 1990 का। उधर 2013 चल रहा था, आज 1990। एक समय आएगा कि आप लोग दोनों तरफ से सेट को कंप्लीट कर चुके होंगे। इस बुक को फिनिश करने का टारगेट हमारा यही मंथ है, जुलाई ही। आप लोगों को सपोर्ट के बिना कुछ भी संभव नहीं है, तो फटाफट सभी सेट हाथ के हाथ फिनिश करते चलें मेरे साथ ही, जिससे कि हम लोग इसके बाद कुछ और कर सकें। फिलहाल चलते हैं सेट पे। सेट के पहले क्वेश्चन पे कह रहा है कि Mohan is one of those boys whom can play chess very well in the school. ध्यान दीजिएगा, वो कह रहा है कि Mohan is one of those boys whom can play chess very well. बच्चों, मोहन के लिए ये वर्ब हो चुकी है। ऑफ के साथ प्लूरल नाउन आता है, ये भी क्लियर है। जब सेंटेंस who, whom, what वगैरह से जुड़ता है तो वर्ब पीछे वाले सब्जेक्ट के साथ आती है, लेकिन हुम आपका एक ऑब्जेक्ट है जिसके बाद वर्ब नहीं आ सकती। हु आपका एक सब्जेक्ट है जिसके बाद वर्ब आ सकती है। ये बात मैं पहले भी बता चुका हूँ कई बार। यहाँ ये जो वर्ब है can play, ये हुम के अकॉर्डिंग आई है, लेकिन हुम के अंदर इतनी हिम्मत है ही नहीं कि वो वर्ब ले ले। आपको इसे हुम को हु करना होगा तो ये सेंटेंस आपका करेक्ट हो जाएगा, अन्यथा सेंटेंस आपका रॉन्ग रहेगा। इस सेंटेंस के बी पार्ट में एरर हो जाएगी, हुम को हु करना होगा तो ही सेंटेंस ठीक होगा। I am very thirsty so give me little water to drink. एक ट्रिक मैंने आपको अनुभव के आधार पर बताई थी कि कभी भी किसी सेंटेंस में लिटिल, फ्यू, ले या लाई वर्ड आ जाए, समझो मिस्टेक उसी पार्ट में है। याद है? नहीं याद है तो आज याद रख लीजिएगा। यहाँ सेंटेंस के सी पार्ट में आपको दिख रहा है लिटिल, यानी कि कन्फर्म है गलती इसी पार्ट में ही है। आंख मिच के लगा दीजिएगा हमेशा। लिटिल का मतलब होता है ना के बराबर, यानी कि नेगेटिव वे में ये आपको आंसर देता है। यहाँ पे लिटिल की जगह आ लिटिल होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? A little. I am very thirsty so give me a little water to drink. A little मतलब थोड़ा बहुत। क्या होता है? थोड़ा बहुत। तो इस सेंटेंस का आंसर हो जाएगा आपका सी पार्ट। सी पार्ट में इसकी हो जाएगी एरर। आगे देखिए, Rajesh is one of the best student. Of के बाद हमेशा प्लूरल नाउन आता है अगर बन सके तो, लेकिन इस सेंटेंस में उसने कहा Rajesh is one of the best student. Student को आपको स्टूडेंट्स करना होगा, ये ध्यान रखें। बुक्स वाले आपको बहुत बेवकूफ़ बनाएंगे, वो कहेंगे वन ऑफ के साथ, एनी ऑफ के साथ, एदर ऑफ के साथ, सम ऑफ के साथ, ऐसे प्लूरल लगाते हैं। अब आप कितने याद रखेंगे भाई, any of, either of, some of, one of, ज़रूरत नहीं है मेरे प्यारे बच्चों। सिर्फ एक बात याद रखें, ऑफ के साथ प्लूरल नाउन आता है अगर बन सके तो। अगर प्लूरल नहीं बन सकता, लाइक मान लीजिए ऑफ के बाद वाटर आ गया, तो आप उसे प्लूरल करेंगे ही नहीं। बस आप ऑफ का रूल याद रखें और कुछ नहीं याद रखना है। दूसरी बात मैंने आपको बताई है कि प्रेपोजिशन के बाद वाले को कुछ नहीं मानते। एक्सपीरियंस डज मैटर, रूल्स के रट्टाफिकेशन से कुछ नहीं होने वाला, अनुभव से खेलिए, अनुभव बहुत बड़ी चीज़ है बच्चों। कहते हैं ना कि experience is the best teacher, वो आपके सामने बैठा हुआ है जो आपको पढ़ा रहा है। आपको मैं जो कह रहा हूँ आप वो सुनिए, बुक से बाहर निकलिए तो ही आपका कल्याण होगा। आप स्टूडेंट को स्टूडेंट्स कीजिएगा, सी पार्ट में इसके मिस्टेक हो जाएगी। नेदर ही, ये तो टुच्चा सेंटेंस आ गया। सेंटेंस में कंजक्शन का जो पेयर है वह है neither nor, either or, not only but also. यहाँ उसने नेदर के साथ नोर ना दे करके और दे दिया, ये मिस्टेक हो गई। Neither he nor his brother knew the address of the school. इसके ए पार्ट में ही और की जगह नोर करना होगा तो ये सेंटेंस करेक्ट होगा। I prevailed upon him to accompany me to Surat. बच्चों प्रिवेल के साथ में हमेशा फिक्स प्रपोजिशन ऑन या अपॉन चलता है, जो कुछ आपको दिया हुआ है, यानी कि इस सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, क्योंकि उसके बाद सारा प्रपोजिशन पार्ट है to accompany me to Surat, यानी कि यहाँ पे सेंटेंस आपका नो एरर हुआ, इस सेंटेंस के किसी पार्ट में कोई एरर नहीं है। Unless you return his book he will not talk to you. जब तक तुम उसकी बुक वापस नहीं लौटाओगे वह तुमसे बात नहीं करेगा। सेंटेंस नंबर 6, जब तक तुम उसकी बात बुक वापस नहीं लौटाओगे वह तुमसे बात नहीं करेगा। बच्चों अनलेस और अनटिल ये दो बड़े प्यारे वर्ड हैं, दोनों पे ही ध्यान दीजिएगा। अनलेस लगाते हैं किसी कंडीशन के लिए, किसके लिए? कंडीशन के लिए। अनटिल लगाते हैं टाइम के लिए। Unless you work hard You won't be succeeded, जब तक तुम कठिन परिश्रम नहीं करोगे तुम सफल नहीं होगे, शर्त है। Unless you come here I won't teach you, जब तक तुम यहाँ नहीं आओगे मैं तुम्हें नहीं पढ़ाऊँगा। अनटिल लगता है समय के लिए। Wait here until I come, इंतजार करना जब तक मैं यहाँ ना आ जाऊँ। Until you return his book, जब तक तुम उसकी बुक नहीं लौटाओगे, he will not talk to you, वह तुमसे बात नहीं करेगा। यहाँ आप सेंटेंस में अनटिल का इस्तेमाल करें, ना कि अनलेस का। इस सेंटेंस की भी ए पार्ट में ही हो जाएगी आपके mistake. Yesterday when the teacher saw the student making a noise he punish them. Sentence में उसने लगाया यस्टरडे, यानी कि इससे ये क्लियर हो रहा है कि सेंटेंस पास्ट में है। और ये बात मैं आपको पहले कई बार बता चुका हूँ, सेंटेंस प्रेजेंट में चल रहा है तो पूरा प्रेजेंट में चलेगा, पास्ट में चल रहा है तो पूरा पास्ट में चलेगा। दूसरा इशारा यहाँ वैन ने किया। When past की दो घटनाओं को जोड़ने का ही काम करता है। वैन के बाद वाला पार्ट सेकंड फॉर्म में है, ये बात मुझे सा ने बताई। उसके बाद में था the students making a noise he punish. Punish आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, आपको इसे पनिश को पनिश्ड करना होगा तो सेंटेंस करेक्ट होगा। इस सेंटेंस के डी पार्ट में हो जाएगी एरर। दूसरी बात, अगर आप ये भी ना पता लगा पाएँ कि प्रेजेंट करना है या पास्ट सेकंड फॉर्म बनानी है या नहीं, आप जरा देखिए यहाँ पर उसने कहा ही पनिश, वो तो ही आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है। क्या है आपका? सिंगुलर सब्जेक्ट। इसके साथ वैसे भी अगर वर्ब आएगी तो उसमें एस या ES आना चाहिए। ये वैसे भी रॉन्ग है। और मैंने आपको कहा है कि आप सिर्फ और सिर्फ एरर निकालना सीख लीजिए, आपका 80 से 90% काम वैसे ही आसान हो जाएगा। आपको वहाँ ज़रूरत नहीं है आप एरर को ठीक भी करके आएँ, एरर निकाल लीजिए, आपका काम आसान हो गया, बस इतना ही बहुत है भैया। इतना का कम है जो आप करके आ रहे हैं। 4 days past since I come to my home town on vacation. Sentence number 8 कह रहा है कि 4 डेज पास्ट, यहाँ पे समय का इस्तेमाल किया उसने, 4 दिन हो चुके हैं since I came to my home town on vacation. 4 days have passed. अगर आपने गौर किया हो तो मैंने बोला था 4 दिन हो चुके हैं since I came to my home town. अब आप कहोगे सर ऐसे कैसे, आपने तो कहा है कि सेंटेंस का मीनिंग निकालना नहीं है, आप यहाँ खुद हिंदी बता के बता रहे हो, कभी कुछ बता रहे हो, कभी कुछ बता रहे हो, रॉन्ग नंबर तो नहीं है ये? <laughs> यस, चलिए रॉन्ग नंबर को छोड़ दीजिएगा। आप देखिए यहाँ पे सिंस को, सिंस यहाँ पे एज ए कंजक्शन आ रहा है। सिंस जब एज ए कंजक्शन हो, सिंस जब एज ए कंजक्शन हो, अब इसका कैसे पता चलेगा कि एज ए कंजक्शन है या नहीं? अगर दोनों तरफ वर्ब है, अगर दोनों तरफ वर्ब है तो एज ए कंजक्शन है, अगर सिर्फ एक ही तरफ वर्ब है तो एज ए प्रपोजिशन है। शायद यहाँ एक सेंटेंस में आया था, इसमें नहीं है, वो पिछले सेट में था अभी। चलिए कोई बात नहीं। यहाँ पे सिंस के बाद भी वर्ब है, केम सिंस से पहले भी वर्ब है, पास्ड। क्लियर बात। सिंस जब ऐसे कंजक्शन हो तो ये काम करता है बिफोर की तरह, एक तरफ इंडेफिनेट सेकंड फॉर्म, एक तरफ perfect has have plus third form. अब तो याद रहेगा ना स्टूडेंट, अब तो कम से कम आप मुझे क्लेम नहीं करेंगे ना कि रोंग नंबर है। सिंस जब एज ए कंजक्शन होगा तो उसका रूल रहेगा कुछ इस तरह का, सिंस, बिफोर और by the time, by the time, इन तीनों का रूल एक जैसा ही रहता है सेंटेंस के अंदर। इसलिए सेंटेंस में मैंने पहले 4 डेज have पास का इस्तेमाल करा, मीनिंग से भी निकाल दिया मैंने और रूल से भी मैंने आपको बता दिया है। अब कम से कम इसको याद रखना आप लोग। चलते हैं सेंटेंस नंबर 9 पे। ही डू, ऐसे सेंटेंस पे तो बच्चों पढ़ने का मन नहीं करता। आप बोलते हैं कि सर एरर बता दीजिए, क्या ही के साथ डू लगाना सही है? क्या ही के साथ डज not नहीं आना चाहिए था? क्या मुझे आगे बढ़ने की आवश्यकता है? क्या सेंटेंस को पूरा चेक करने की जरूरत है? क्या आप लोग चेक करेंगे भाई? अरे नहीं भाई, he does not know the difference between a lion and a tiger. शुरुआत में ही गलती है, पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, मिस्टेक निकाल दी, आंसर मिल गया, नंबर मिल गया, ज्वाइनिंग हो गई, और क्या चाहिए, बस पार्टी देनी बाकी रह जाएगी आप लोगों की। He regulated me to made him learn his lesson. Sentence number 10। बच्चों ये भी टुच्चा रूल है, क्या टू के बाद में सेकंड फॉर्म आ सकता है क्या? नहीं भाई, टू के बाद या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा जब दिन ख़राब चल रहे हों तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी कि जीरंड, बस यही तो रूल बताए हैं दो, सेकंड फॉर्म नहीं आ सकती। मेड की जगह मेक कीजिए तो सेंटेंस करेक्ट होगा। बी पार्ट में he regulated me to make him learn his lesson. क्या दो अब भी समझ में नहीं आया बच्चों? दोनों सेंटेंस टुच्चे थे, ये आपको फ्री के नंबर देके चले गए। अगला है कंडीशनल। कंडीशनल सेंटेंस है इफ़ वाला, इफ़ के साथ है हैड प्लस थर्ड फॉर्म, तो नेक्स्ट पार्ट में होना चाहिए would have plus third form. बस ये देख लो और कुछ नहीं देखना। इफ़ के साथ हैड प्लस थर्ड फॉर्म है, if he had informed me of this of his difficulties, वैसे भी of his difficulties prepositional part है, इसको तो आप ख़त्म ही कर दीजिए। I would have send the money, बिल्कुल ठीक है, यानी कि सेंटेंस आपका है नो एरर। सेंटेंस नंबर 11 में किसी प्रकार की कोई एरर नहीं है। नेक्स्ट देखिए, if you do not work hard you will not succeed in the examination. Sentence number 12 भी कंडीशन सेंटेंस पे ही है कि अगर इफ़ वाला पार्ट प्रेजेंट इंडेफिनेट हो तो नेक्स्ट पार्ट फ्यूचर इंडेफिनेट होगा। क्या होगा? फ्यूचर इंडेफिनेट। जैसे कि if she comes I will help her, अगर वह यहाँ आएगी तो मैं उसकी मदद करूँगा। If she comes I will help her. अब ऐसे ही उसने सेंटेंस को नेगेटिव बनाया, if you Don't work hard, अगर तुम कठिन परिश्रम नहीं करोगे, you will not succeed. Present indefinite, present indefinite, future indefinite, sentence correct है, इस सेंटेंस में भी कोई एरर नहीं है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे। सेंटेंस नंबर 12 हो चुका है, ये भी नो एरर है। 13 देखिए और उसके बाद 14, बस दो सेंटेंस बचते हैं आपके पास में। जहां आपने मुझे इतना झेला है थोड़ा सा और झेल लीजिएगा, फिर चले जाना अभी बच्चों। कह रहे कि when we reach there nobody were in the house. Sentence when से कनेक्ट हुआ है। When past की दो घटनाओं को जोड़ता है, दोनों तरफ सेकंड फॉर्म होनी चाहिए। When we reached, ये हिस्सा तो मुझे लगा अच्छा सेकंड फॉर्म है, ठीक है, लेकिन नेक्स्ट पार्ट में उसने नो बडी के साथ में वर्ड लगा दिया। इस बात से हूँ मैं नाराज़, क्योंकि मैंने आपको बताया है जितने भी ऐसे वर्ड हैं आपके, each, every, either, neither, none, anyone, anybody, nobody, somebody के साथ सिंगुलर वर्ब लगानी है, ना कि प्लूरल वर्ब। आपको लगाना है यहाँ पे was. This pen is very good but it costed me 10 rupees. बच्चों सेंटेंस चल रहा है प्रेजेंट में, सी में साफ दिखाई दे रहा है कि सेंटेंस प्रेजेंट है, बी में इज आ गया है, तो आप सी वाले पार्ट में it costed की जगह सिर्फ it cost का इस्तेमाल करेंगे तो सेंटेंस करेक्ट होगा। This pen is very good but it cost me 10 rupees. Clear बात। यहाँ 14 सेंटेंस के सी पार्ट में कोस्ट को कोस्ट यानी कि एस या ES लगाना होगा, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट बनाना होगा, तो ये सेंटेंस होगा आपका करेक्ट। ये था आपका set number 19 mirror of common error book से। हम लोग बुक को शुरू से और आखिरी से दोनों तरफ से फिनिश करते हुए चल रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दिया गया सोल्यूशन बहुत संतुष्ट कर रहा होगा। देखिए स्टूडेंट, साथ के साथ नोट्स बनाते चलें, बुक्स को लिखते चलें, नोट्स आपके बहुत कम आएंगे, सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, ये ध्यान रखें। वरना एक समय ऐसा आएगा कि आपके पास काम बहुत ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा काम होगा आपके पास में और आपके पास समय नहीं रहेगा। इसलिए अपना समय बचाइए, साथ के साथ वीडियो फिनिश कीजिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं तो आपको यही सलाह दूंगा, बाकी आपकी मर्जी है स्टूडेंट, आप जो मर्जी करें। यस, चलिए फिलहाल चलते हैं। Good bye, have a nice day.